हेलो नमस्कार फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Kuldeep Jain Official के यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम पर्यावरण अध्ययन से संबंधित 30 प्रश्न को डिस्कस करेंगे। ये आपके प्रीवियस ईयर बेस्ड क्वेश्चन होंगे, prevoiusyearquestion होंगे और 9 जनवरी 2023 को आए हुए रियल प्रश्न हैं। तो इन प्रश्नों को देखने के बाद आपको पता चलेगा CTET एग्जाम के अंदर किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्या उनका डिफिकल्टी लेवल होता है और क्या टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये वीडियो आपको ओवरऑल इम्पोर्टेंट होने वाली है। इस तरीके से स्लाइड बाय स्लाइड हम एक एक क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये सारे प्रश्न एग्जाम में आए हुए प्रश्न हैं। तो ये वीडियो आपके लिए इम्पोर्टेंट है, तो वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा। आइए स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, भारत की राजधानी की स्थिति के सापेक्ष लखनऊ जो उत्तर प्रदेश की राजधानी है और जयपुर राजस्थान की राजधानी की दिशाएं क्रमशः हैं। तो नई दिल्ली हमारे देश की राजधानी है, इसके सापेक्ष उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ और राजस्थान की राजधानी जयपुर की हमें क्या बताना है, स्थिति बतानी है। तो यहाँ पर देख सकते हैं दिल्ली के सापेक्ष लखनऊ है दक्षिण पूर्व में और दिल्ली के सापेक्ष जयपुर है दक्षिण पश्चिम में। तो दक्षिण पूर्व और दक्षिण पश्चिम हमारे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। मैप से संबंधित एक प्रश्न आपको आएगा ही, तो यहाँ से आपका एक प्रश्न तैयार हो जाता है मैप से। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक अध्यापिका की नियुक्ति महाराष्ट्र के एक विद्यालय में हुई है। वह भोजन के विषय में पढ़ा रही है तथा वह भरली बांगी का उदाहरण देती है जो कि एक व्यंजन है जो बना है छोटे छोटे भरवा बैगन से, सादा दाल का दमपुख्त, ताजी पॉम्फ्रेट मछली का मलाईदार व्यंजन या आलू फूलगोभी तथा टमाटर की करी। तो जो भरली बांगी बनाया जाता है फ्रेंड्स छोटे छोटे भरवा बैगन से। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंछियों के पंख विभिन्न रंगों, आकारों एवं माप के होते हैं। उनके पंख उन्हें उड़ने में सहायता करते हैं तथा विभिन्न प्रकार का भोजन खाने में मदद करते हैं, उन्हें गर्म रखते हैं, विभिन्न तरीके से चलने में मदद करते हैं, उन्हें जलसह बनाते हैं। तो पंछी के जो पंख हैं वह उड़ने के साथ साथ उन्हें गर्म रखते हैं और उन्हें जलसह मतलब वाटर प्रूफ बनाते हैं। तो स्टेटमेंट बी और डी करेक्ट होगा, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो पशु अंडे देते हैं उनकी निम्नलिखित में से विशेषताएं होती हैं। अंडे देने वाले पशुओं की विशेषताएं क्या होती हैं? उनके कान एवं उनके बाहरी कान एवं शरीर पर बाल होते हैं, उनके आंतरिक कान होते हैं एवं शरीर पर बाल नहीं होते हैं, उनके बाहरी कान होते हैं एवं शरीर पर बाल नहीं होते हैं।
उनके आंतरिक कान एवं शरीर पर बाल होते हैं। तो अंडे देने वाले पशुओं की विशेषता होती है कि उनके आंतरिक कान होते हैं और उनके शरीर पर बाल नहीं होते। ऑप्शन टू इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, उस पहली भारतीय महिला का नाम जिन्होंने एवरेस्ट पर्वत की चोटी पर कदम रखा और राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा गाड़ा तथा कई फोटो भी खींची हैं, तो उनका नाम है फ्रेंड्स बछेंद्री पाल। यह भारत की पहली ऐसी महिला थी जिन्होंने एवरेस्ट की चोटी को फतेह किया था। कर्णम मल्लेश्वरी का संबंध बेड वेट लिफ्टिंग से है, तो इनको भी आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा या से कथन मणिपुर के संबंध में सही है? मणिपुर का अर्थ है जेवरों का देश, तो बिल्कुल सही है। लावड़ी मणिपुर का लोक नृत्य है, ये गलत है। लावड़ी महाराष्ट्र का लोक नृत्य है, तो इसको आप एक्स्ट्रा फैक्ट के रूप में याद कर सकते हैं। लोकटक ताल या फिर झील जाना जाता है फुमदी नामक गोलाकार तैरते हुए दलदलों के लिए, तो ये भी सही है। मणिपुर बांस के उत्पादों का एक सबसे बड़ा उत्पादक है, तो ये भी सही है। ए सी डी सही है, तो ऑप्शन टू इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, कार्य ऐसी चीज है जो हम करते हैं यश कमाने के लिए, मनोरंजन के लिए, अपने को व अन्य लोगों को सहारा और या फिर भरण पोषण के लिए, ऊर्जा बचाने के लिए। तो कार्य है अपने को व अन्य लोगों को सहारा देने के लिए हम करते हैं, तो केवल सी इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। नेक्स्ट, हाथियों के झुंड के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? उनके झुंड में हमेशा दो या अधिक नर हाथी होते हैं, तो ये गलत है। उनके झुंड में सारे नर हाथी होते हैं तथा हाथी के बच्चे मादा हाथी के साथ रहते हैं, तो ये गलत है। उनके झुंड में सारे नर हाथी नहीं, नर हाथी झुंड के साथ चौदह से पंद्रह वर्ष तक की आयु में रहते हैं, बिल्कुल सही है। जो बच्चे होते हैं वह झुंड में रहते हैं मादा हाथियों के साथ में। उनके झुंड में केवल मादाएं तथा हाथियों के बच्चे रहते हैं, तो ये सही है। तो सी और डी स्टेटमेंट सही है, तो ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। कक्षा पांच की पाठ्य पुस्तक में गोलकोंडा किले का चित्र दिया गया है। इस पर दाहिने नीचे की ओर एक पैमाना छपा है। पैमाना है एक सेंटीमीटर बराबर 110 मीटर। तो यदि इस मानचित्र पर फतेह दरवाजा और पटनचेरू दरवाजे के बीच की दूरी 15.2 सेंटीमीटर है, तो इन दोनों स्थानों के बीच की दूरी, वास्तविक दूरी क्या होगी? तो एक सेंटीमीटर की दूरी दी है आपको 110 मीटर, तो आपको 15.2 सेंटीमीटर की दूरी को बताना है कितनी होगी। तो 15.2 इसको इंटू करेंगे 110 से, तो इसका जो आंसर आएगा 1.672 किलोमीटर। ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। सोना की सहेली तारा मिजोरम से है। तारा को हिंदी बोलने में परेशानी होती है क्योंकि मिजोरम में बोली जाने वाली प्रमुख भाषा है। तो मिजोरम में बोली जाने वाली प्रमुख भाषा के नाम है मिजो, लूसेई और कुकी। ये तीनों भाषाएं मिजोरम में बोली जाने वाली प्रमुख भाषा के नाम हैं। यहीं पर आपसे पूछा जाए कि कुड़ुक, जो कुड़ुक भाषा है यह कहाँ पर बोली जाती है, तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पेट्रोलियम तथा कोयले को अनवीकरणीय ईंधन कहा जाता है क्योंकि ये प्रदूषण फैलाते हैं, महंगे होते हैं, प्रभाजी आसवन के द्वारा प्राप्त किए जाते हैं या बनने में कई साल लगते हैं। तो अनवीकरणीय ईंधन को बनने में कई साल लगते हैं, तो ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्वतारोही अपने साथ ऑक्सीजन सिलेंडर ले जाते हैं क्योंकि उन्हें इसकी जरूरत होती है खाना पकाने के लिए, क्योंकि पर्वतों में ईंधन की उपलब्धता कम होती है, अपने को गर्म रखने के लिए उसमें उपस्थित ऑक्सीजन को जलाकर, सांस लेने के लिए क्योंकि अधिक ऊंचाइयों पर ऑक्सीजन की मात्रा कम मिलती है, टेंट लगाने के लिए सहारे के रूप में। तो ऑक्सीजन ले जाते हैं, ऑक्सीजन सिलेंडर ले जाते हैं क्योंकि सांस लेने में वहां पे कठिनाई होती है। ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, अरब सागर के तीन भारतीय तटवर्ती प्रदेश हैं, तो यहाँ पर देख सकते हैं भारतीय तटवर्ती प्रदेश केरल, कर्नाटक, गोवा, महाराष्ट्र, ये चार प्रदेश हैं भारत के तटवर्ती जो अरब सागर से लगते हैं। तो गोवा, महाराष्ट्र और केरल ऑप्शन थ्री में आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पर गोवा है, ये महाराष्ट्र है और ये केरल है। तो ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर होगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट, राजस्थान की पारंपरिक नृत्य जिसमें घूंघट वाली महिलाएं नृत्यांगनाएं सिर पर सात से नौ पीतल के घड़ों को संभालती हैं कहलाता है। कालबेलिया, कथक, तेरह थाली, तेरह ताली या फिर भवाई। तो इस तरीके के नृत्य को बोलते हैं भवाई नृत्य। ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, मधुबनी एक प्रसिद्ध है झील है राजस्थान में तो नहीं, बिहार की साल है ये भी नहीं, आंध्र प्रदेश में बुनी हुई साड़ी है ये भी नहीं, बिहार की एक प्रकार की लोक चित्रकार, लोक कला चित्रकारी है तो बिल्कुल सही है। बिहार का एक स्थान भी है मधुबनी, मधुबनी पेंटिंग के नाम से भी प्रसिद्ध है। तो स्टेटमेंट डी और ई करेक्ट होंगे, तो ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, ये आपके पर्यावरण के शिक्षण शास्त्र से संबंधित प्रश्न है। शोभित किताबों में एक चित्र देखता है जिसमें लड़कियों को गोटी खेलते तथा लड़कों को क्रिकेट खेलते हुए दिखाया गया है। वह अपने अध्यापक से पूछता है कि लड़के और लड़कियां अलग-अलग खेल क्यों खेल रहे हैं, लड़के गोटियां क्यों नहीं खेल रहे, लड़कियां क्रिकेट क्यों नहीं खेल रही। निम्नलिखित में से पर्यावरण अध्ययन शिक्षण उद्देश्य इस घटना में सम्मिलित है, किस प्रकार से यह सम्मिलित है? ऑप्शन है उच्च स्तरीय आलोचक आलोचनात्मक सोच विकसित करते हैं, तो ये सही, इसका स्टेटमेंट ये सही है क्योंकि यह आलोचनात्मक स्टेटमेंट है। व्यापक सांस्कृतिक नजरिया व सौंदर्य के प्रति संवेदना विकसित करता है, तो ये गलत हो जाएगा। अवलोकन, अवलोकन और चित्रण के आधार पर समझ विकसित करना, ये भी इसका स्टेटमेंट करेक्ट है। सामाजिक घटना के बारे में जिज्ञासु बनने के लिए संज्ञानात्मक क्षमता विकसित करना, ये भी स्टेटमेंट इसका करेक्ट है। तो statement A C D correct है, तो ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। पर्यावरण अध्ययन के एक शिक्षक के रूप में आप कक्षा दो के अन्य विद्यार्थियों के समक्ष विषय ऋतुएं प्रस्तावित करना चाहते हैं, तो निम्नलिखित में से कौन एक उत्तम शिक्षण शास्त्रीय युक्ति है? ऑप्शन है संप्रत ऋतुएं समझाने के लिए चार्ट एवं पुस्तकों का प्रयोग, श्यामपट्ट पर लिखे विषय ऋतुओं को ऋतुओं को बाद में समझाने के लिए ऋतुओं के वीडियो का उपयोग, ऋतुओं पर लिखे लेख पढ़ने के लिए समाचार पत्रों का उपयोग, ऋतुओं के विषय में रुचि का विकास करने के लिए भोजन की आदतों, पहनने के वस्त्रों एवं संदर्भित स्थानीय साहित्य का उपयोग। तो सबसे जो उपयोगी होगी वह होगी ऋतु ऑप्शन फोर, ऋतुओं के विषय ऋतुओं के विषय में रुचि का विकास करने के लिए भोजन की आदत, पहनने के वस्त्र और संदर्भित स्थानीय साहित्य का उपयोग, ये सबसे प्रभावी होगा। ऑप्शन फोर इसके लिए करेक्ट होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन से कथन आकलन की प्रकृति की सही व्याख्या करते हैं? शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया एक अंग है जो सदा चलता है, तो बिल्कुल सही है। विद्यार्थी में उपलब्ध उपलब्धि स्तर तथा उन्हें क्या नहीं आता के बारे में अवगत कराना, तो ये गलत हो जाएगा। सीखने में आई बाधाओं का पता लगाकर उन्हें दूर करने में सहायता करते हैं, सही है। विद्यार्थियों को सीखने की प्रवृत्ति, रुचि एवं पूर्व अनुभवों के बारे में अवगत कराता है, तो ये भी सही है। तो ए सी डी स्टेटमेंट सही है, तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, कक्षा पांच के पर्यावरण अध्ययन शिक्षक के रूप में पाठ बोलती इमारतों के लिए आपको विद्यार्थियों को ऐतिहासिक इमारतों को प्रस्तुत करने की आवश्यकता है। आप क्या सोचते हैं कि कौन सी विधि सर्वथा उत्तम होगी? ऐतिहासिक इमारतों से संबंधी संबंधित आभासी सैर, ऑनलाइन खेल और पहेली, ऐतिहासिक इमारतों पर परिच्छेद पठन, स्थानीय।
ऐतिहासिक इमारतों का भ्रमण और तत्पश्चात उन पर चर्चा, ऐतिहासिक इमारतों का भूतकाल समझने के लिए व्याख्यान विधि पर चर्चा। तो इसका आंसर होगा स्थानीय ऐतिहासिक इमारतों का भ्रमण और उस पर चर्चा करना, क्योंकि इससे प्रत्यक्ष रूप से बच्चे सीख पाएंगे। नेक्स्ट है, अध्यापक विद्यार्थियों से एक चींटी का चित्र बनाने के लिए कहते हैं। कुछ विद्यार्थी चींटी के चार पैर बनाते हैं जबकि कुछ छह और कुछ आठ पैर बनाते हैं। अध्यापक को क्या करना चाहिए? तो अध्यापक को क्या करना चाहिए, उन्हें आवर्धक लेंस देकर चींटियों के पैरों की संख्या को देखने के लिए कहना चाहिए, ना कि चित्र में दिखा करके बताना चाहिए, ना उनके लिए गिनने के लिए कहना चाहिए या ना उनके लिए सीधा सीधा आंसर बताना चाहिए। तो उनको बताना चाहिए कि आवर्धक लेंस की सहायता से आप चींटियों के पैर देखें। अगला है, कक्षा चार के पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक के रूप में आपको विद्यार्थियों को अंतरिक्ष यात्रियों का संपर्क करना है, इसीलिए आप कौन से प्रक्रम का अनुसरण करेंगे? कौन से प्रक्रम का अनुसरण करेंगे? तो भारत के अंतरिक्ष यात्रियों की आत्मकथा साझा करेंगे और उनकी मुख्य विशेषताओं को इंगित कीजिए। ऑप्शन थ्री इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। यश ने अपने अध्यापक से पूछा, कुछ भोजन उत्पादों के पैकेट पर हरे गोले क्यों हैं जबकि कुछ भोजन उत्पादों के पैकेट पर लाल गोले बने हैं? अध्यापक समझाते हैं कि हरे गोले शाकाहारी खाने तथा लाल गोले मांसाहारी खाने को सूचित करते हैं। अध्यापक ने विद्यार्थियों की विभिन्न भोजन उत्पादों के पैकेट देखकर उन्हें शाकाहारी अथवा मांसाहारी में सूचीबद्ध करने के कहा। इस गतिविधि में निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रियाएं शामिल हैं? तो इसमें पहचान शामिल है, कल्पना शामिल है, पूर्वाग्रह शामिल है या वर्गीकरण शामिल है। तो इस प्रक्रिया में पहचान शामिल है और वर्गीकरण शामिल है। ऑप्शन इसके लिए फोर करेक्ट होगा, ए और डी इसके लिए करेक्ट होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक पर्यावरण अध्ययन शिक्षक के रूप में अपने विद्यार्थियों को पर्यावरण से संबंधित समकालीन मुद्दों से परिचित करवाना है। निम्नलिखित में से आप किसे प्राथमिकता देंगे? विद्यार्थियों को समाचार चैनल देखने के लिए कहेंगे, विद्यार्थियों को घर पर समाचार पत्रों के ग्राहक बनने के लिए कहेंगे, कक्षा में संबंधित लेखों का उल्लेख करेंगे तथा उनको साझा करेंगे, घर पर समाचार पत्र पठन को सुनिश्चित करने के लिए माता-पिता से बात करेंगे। तो इसका आंसर होगा कक्षा में संबंधित लेखों को उल्लेख करेंगे तथा उनको साझा भी करेंगे। नेक्स्ट, जॉन अपने हाथों की सहायता से जंतुओं की परछाई बना रहा है। वह विद्यार्थियों से यह अंदाजा लगाने के लिए कहता है कि परछाई कौन सा परछाई में कौन सा जानवर बन रहा है। इस गतिविधि में निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रियाएं शामिल हैं? तो इस गतिविधि में अनुमान शामिल है, अवलोकन शामिल है और निष्कर्ष शामिल है। वर्णन इसमें शामिल नहीं है। ऑप्शन टू इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट।
पर्यावरण अध्ययन में एकीकृत या संगठित परिप्रेक्ष्य निम्नलिखित में से किसे निर्दिष्ट करता है? तो जो पर्यावरण है वह विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और पर्यावरण शिक्षा से पूरी जानकारी इस संबंध में इसको निर्दिष्ट करता है। ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, रिनी ने अध्यापक से पूछा, पौधे का, पौधे के तने गोल क्यों होते हैं, चौकोर क्यों नहीं? अध्यापक को क्या करना चाहिए? अध्यापक को विद्यार्थी से कहना चाहिए कि वे इस बारे में उच्च कक्षा में सीखेंगे, ये गलत है। अध्यापक को विद्यार्थियों को समझाना चाहिए कि गोल तने का कारण गुरुत्वाकर्षण है, तो ये भी गलत है। अध्यापक को विद्यार्थियों से तने के गोल आकार होने के कारण के बारे में सोचने को कहना चाहिए, तो यह ऐसा हो सकता है। और अध्यापक को विद्यार्थियों को बाग में घूमने ले जाना चाहिए तथा विभिन्न तनों के आकार को देखने के लिए कहना चाहिए, तो ये भी सही है। सी और डी स्टेटमेंट सही है, तो ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन के लिए सही आंसर होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी विधियां पर्यावरण अध्ययन के संपादन में प्रभावी हो सकती हैं? चौक एवं टाक विधि, व्याख्यान विधि, भूमि का निर्वहन और कहानी सुनाना। तो इनमें से जो विधि प्रभावी होगी वह होगी भूमि का निर्वहन और कहानी सुनाना। ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, एक पर्यावरण अध्ययन अध्यापक विद्यार्थी को उनकी मम्मी का वर्णन करने वाली कविता लिखने को कहती हैं। पम्मी अपनी कविता पढ़ती है, मेरी मम्मी मीठी है जैसे मिष्टी दोई। कुछ विद्यार्थी मिष्टी दोई का अर्थ नहीं जानते हैं। यदि आप पम्मी के अध्यापक हैं तो आप क्या करेंगे? हम क्या करेंगे कि विद्यार्थी को मिष्टी दोई लाकर खिलाएंगे, विद्यार्थी को मिष्टी दोई का अर्थ स्थानीय भाषा में बताएंगे, विद्यार्थी को मिष्टी दोई लाकर दिखाएंगे, विद्यार्थी को मिष्टी दोई कैसे बनता है समझाएंगे। तो इसका आंसर होगा विद्यार्थियों को मिष्टी दोई का अर्थ स्थानीय भाषा में बताएंगे। नेक्स्ट, प्राथमिक स्तर पर एक अच्छे पर्यावरण अध्ययन के पाठ्यचर्या की विशेषता है। विद्यार्थी को नए उत्पादों के आविष्कार में लगाना, ज्ञान अर्जित करने पर केंद्रित होना, विद्यार्थी में सामाजिक भावात्मक कौशलों को विकसित करना या विद्यार्थियों को जीविकोपार्जन में सहायता करना। तो इसका आंसर होगा विद्यार्थियों में सामाजिक भावात्मक कौशलों को विकसित करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्यावरण अध्ययन में सामूहिक चर्चा कराना चाहिए, इससे सार्थक ज्ञान का निर्माण होता है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन इस तथ्य की सर्वोत्तम व्याख्या करता है?
सामाजिक संपर्क के माध्यम से अधिगम सरल हो जाता है। विचार और अनुभव दूसरों के साथ साझा किए जाते हैं। प्रत्येक बच्चा अपनी राय व्यक्त करने हेतु स्वतंत्र है। प्रत्येक प्रतिक्रिया को बिना आलोचना स्वीकार करना चाहिए। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन टू, विचार और अनुभव दूसरों के साथ साझे किए जाने चाहिए। ऑप्शन टू इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर होगा। I hope friends जो हमने evs के 30 क्वेश्चन को डिस्कस किया आपको पसंद आए होंगे। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा एवं यदि मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आगामी जो भी वीडियो अपलोड होगी उसका नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। cdp के लिए भी हम रेगुलर बेसिस पर क्लासेस ले रहे हैं, जिससे संबंधित क्वेश्चन हम डेली बेसिस पर डिस्कस कर रहे हैं। साथ ही साथ एनसीईआरटी फैक्ट वाली वीडियोस भी आपको मिल रही है, तो सारी वीडियोस आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही, जल्दी मिलेंगे आपसे इस, इसी तरीके की नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।